Easy to crush, man.
Hello everyone, welcome back to my channel. मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ और फ़िलहाल अपने बच्चों के साथ उनकी समर वेकेशन एंजॉय कर रही हूँ। एंड आई रियली होप कि आप भी अपनी फैमिली के साथ हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। सो, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी SUMMER Routine. सो आज सुबह से लेकर दोपहर तक हमारे लाइफ में जो भी होगा उसके कुछ पल इस व्लॉग के थ्रू मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सो उम्मीद है आपको आज का ये प्यारा सा व्लॉग पसंद आए। सो अभी मॉर्निंग के सात बज रहे हैं और हमेशा की तरह अभी भी मेरे उठने का समय वही है। बस पहले जब अयांश के स्कूल चल रहे थे तो मैं सुबह पाँच बजे का अलार्म लगाकर सोती थी, लेकिन फिर जब से अयांश की समर वेकेशन स्टार्ट हुई है आजकल मेरी आंखें बिना आराम के ही सुबह फोर थर्टी से लेकर साढ़े पाँच तक खुल जाती है। सो आज भी मैं अराउंड फाइव ट्वेंटी उठी हूँ एंड then नहा कर रेडी होने के बाद अराउंड छः से सात बजे तक मैंने अपनी एक क्लास कंप्लीट की और फिलहाल यहाँ मैं कर रही हूँ थोड़ी सी स्ट्रेचिंग और एक्सरसाइज। वैसे अपना ऑर्थोपेडिक की सलाह पर पिछले दो हफ्तों से मैंने फिजियोथेरेपी लेना शुरू कर दिया है। सो आजकल वीक में दो दिन मैं फिजियोथेरेपी ले रही हूँ। सो मेरे जो थेरेपिस्ट है उन्होंने ये कुछ एक्सरसाइज मुझे हर दिन दिन में दो बार करने के लिए रेकमेंड किया है। तो अब मैंने पहले की तरह एक्सरसाइज करना शुरू कर दिया है और फिलहाल मुझे जो लोअर बैक से लेकर पैरों में दर्द था उसमें भी अब पहले से काफ़ी आराम है। सो अभी आगे एक महीने और मैं थेरेपी लूँगी। और आपने भी कहा था कि एक्सरसाइज मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, तो नेक्स्ट किसी रूटीन व्लॉग में डिटेल में सारी एक्सरसाइज जो फिलहाल मैं कर रही हूँ आपके साथ भी शेयर कर दूँगी। अराउंड सेवन फोर्टी फाइव तक बच्चे भी उठ गए थे, तो फिलहाल दोनों को नहलाकर मैं उन्हें यहाँ रेडी कर रही हूँ। वैसे आजकल मेरे दोनों बच्चों के उठने का कोई भी टाइम टेबल नहीं है, जब मन में आया तब उठ गए। मैं तो चाहती हूँ कि बच्चे सुबह थोड़ी देर से ही उठे, फिर भी आज आराम से ही उठे हैं, वरना आजकल सुबह सात बजे ही उठ जाते हैं। आज थोड़ी देर तक सोए थे इसलिए उनके उठने से पहले मेरी मॉपिंग हो गई, वरना लंच से पहले जब भी मुझे टाइम मिल जाए, स्पेशली समर में एक बार दिन में तो मुझे मॉपिंग करनी ही पड़ती है। सो बच्चों को दूध पिलाकर मैंने उन्हें बाहर खेलने के लिए भेज दिया और फिलहाल मैं बना रही हूँ हमारा ब्रेकफास्ट। सो आज मैं बना रही हूँ sproutedmoong की सब्जी। सो अगर आप इस तरह के दाल को अंकुरित करना चाहते हो तो एक कप साबुत मूंग, मसूर या उड़द दाल को छः से आठ घंटों के लिए पानी में भिगा कर रखें। एंड then दाल में से पूरा पानी निकाल कर और दालों को अच्छी तरह धोकर उन्हें इस तरह के स्ट्रेनर में पूरे एक दिन के लिए ढककर रखें। दूसरे दिन तक दाल अंकुरित हो जाएंगी।
परसों रात में ही मैंने एक कप मूंग की दाल भिगा दी थी और कल सुबह दाल में से सारा पानी निकाल कर पूरे एक दिन के लिए स्ट्रेनर में रख दिया ताकि आज सुबह ब्रेकफास्ट में मैं इसकी सब्जी बना सकूं। तो मूंग दाल की सब्जी बनाने के लिए गर्म तेल में यहाँ मैंने वन टीस्पून राई और जीरा का तड़का लगा दिया है। साथ ही तड़के में एक हरी मिर्च और कुछ करी लीव्स भी ऐड कर ले। जीरा के भून जाने पर तड़के में अराउंड एक कप बारीक कटा हुआ प्याज डालकर प्याज को दो मिनट के लिए मीडियम से तेज आंच पर भूने। एंड then around एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ या कद्दूकस किया हुआ लहसुन भी तड़के में डालकर प्याज के साथ लहसुन को भी गोल्डन ब्राउन होने तक भूने। अब मसालों में सबसे पहले मैंने यहाँ चुटकी भर हींग, आधी चम्मच हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और अराउंड वन टीस्पून गरम मसाला ऐड कर उन्हें भी तीस सेकंड के लिए भूना है। एंड then मसालों में अराउंड दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर डाले। साथ ही मैंने यहाँ अराउंड एक से डेढ़ चम्मच नमक भी ऐड कर लिया। तो अब मसालों को तेल अलग होने तक अच्छी तरह मीडियम से तेज आंच पर भूनना है। मसाला भून जाने पर मैंने यहाँ अराउंड दो कप स्प्राउटेड मूंग दाल ऐड कर लिया। अब दाल को मसालों में अच्छी तरह मिला ले। सो एक कप दाल भिगाने पर उसमें अराउंड तीन कप तक दाल स्प्राउट होता है, जिसमें से यहाँ मैंने सिर्फ दो कप स्प्राउटेड दाल लिया है। बाकी एक कप दाल मैंने फ्रिज में रख दिया, उसे मैं किसी और रेसिपी में यूज़ करूँगी। और यहाँ मसालों में से जो अंकुरित दाल आप ऐड कर रहे हो इसे बॉईल नहीं करना है। बिना बॉईल किए ये सब्जी बीस से पच्चीस मिनट में अच्छी तरह पक जाएगी। देन दो कप मूंग दाल में मैंने यहाँ अराउंड एक कप पानी डालकर स्लो टू मीडियम आंच पर सब्जी को ढककर पकने के लिए रख दिया। सब्जी को बीच बीच में चलाते रहिए। पंद्रह से बीस मिनट में आपकी मूंग दाल की सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। सब्जी में पानी जब पूरी तरह से सूख जाए तो दाल को एक बार हाथ में लेकर चेक कर लेना कि दाल अच्छी तरह गली है या नहीं। अगर दाल नहीं गली होगी तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर सब्जी को पाँच से दस मिनट के लिए कुक कर ले। तो यहाँ मेरी सब्जी बनकर तैयार है। साथ ही मैंने पराठे भी बना लिए। हस्बैंड ने ऑलरेडी अपना वर्क शुरू कर दिया था तो उनका ब्रेकफास्ट मैंने उनके रूम में दे दिया। और यहाँ बच्चों को मैं मूंग दाल की सब्जी के साथ पराठे अपने हाथ से खिला रही हूँ। वैसे तो दोनों अच्छी तरह अपने हाथों से खाना जानते हैं, लेकिन अगर खुद से खाएंगे तो बस पराठे ज़्यादा खाते हैं, सब्जी बस नाम भर की लेंगे। इसलिए मैंने सोचा कि मैं ही खिला दूँ ताकि बच्चे सब्जी भी खा ले। और आफ्टर ब्रेकफास्ट मुझे बच्चों को बाहर स्कूटर राइडिंग के लिए भी लेकर आना था, तो मैं चाह रही थी कि ब्रेकफास्ट जल्दी हो जाए तो कम से कम दस बजे तक हम बाहर घूम सकते हैं। देन घर आकर मुझे लंच भी बनाना है।
I know, I know. The worms uh, which has the black skin, which had the black face. Those are the worms which had dried out.
What happened, Ants?
Water birding.
Water for birdie?
नीचे रख दो। मैंने सोचा था कि 10 बजे तक घर आ जाऊंगी, लेकिन एक बार बच्चों के साथ घर से बाहर निकलो तो वक्त का पता ही नहीं चलता। और वैसे भी आजकल यहाँ वर्जीनिया का मौसम भी काफ़ी अच्छा हो गया है। फ़िलहाल इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं है, लेकिन लेट जून और जुलाई तक यहाँ भी बहुत गर्मी होती है। वैसे सुना है कि इस बार इंडिया में भी काफ़ी गर्मी हो रही है, कई जगह लू चल रहे हैं। सो आप लोग भी अपना और बच्चों का ख्याल रखें, खुद भी पानी भरपूर पिए और घर के बाहर दरवाजे या छत पर पंछियों और जानवरों के लिए पानी ज़रूर रखें। सो फ़िलहाल अभी 11 बज रहे हैं और यहाँ मैं कर रही हूँ अपने लंच की तैयारी। सोयाबीन की सब्ज़ी बनाऊंगी। सो अराउंड एक कप सोयाबीन मैंने यहाँ पानी में 10 से 15 मिनट के लिए बॉईल होने के लिए रख दिया। सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी थी, इसलिए आपके साथ भी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, इनकेस आप भी बनाना चाहे। काफ़ी सब्जियाँ भी ऐड की है जो आप आगे देखोगे। सो सब्जी बनाने के लिए मैंने ऑलरेडी गर्म तेल में जीरा के साथ एक कप बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च और अराउंड एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ लहसुन का तड़का लगाकर उन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक भून लिया। प्याज भून जाने पर अब मैं यहाँ अपने मसाले ऐड कर रही हूँ। तो मसालों में आधी चम्मच हल्दी और मिर्च पाउडर के साथ केवल वन टीस्पून गरम मसाला लिया है। मसालों को सिर्फ 30 सेकंड तक भुने एंड then बारीक कटे हुए दो मीडियम साइज़ के टमाटर के साथ एक से डेढ़ छोटी चम्मच नमक ऐड कर टमाटर को अच्छी तरह भून ले। सो मेरे बच्चों को सोयाबीन की सब्जी पसंद है, इसलिए आजकल मैंने दूसरी सब्जियों को हिडन फॉर्म में सोयाबीन की सब्जी के साथ ऐड करना शुरू कर दिया है, ताकि सोयाबीन के साथ बच्चे दूसरी सब्जियां भी खा ले। सो सब्जियों में यहाँ मैंने गाजर, ग्रीन बीन्स और चयोते जो कि काइंड ऑफ White स्क्वैश की सब्जी है, जो कि यहाँ अमेरिकन स्टोर्स में काफ़ी मिलती है, तो ये सब्जियाँ ले ली। आप अपने हिसाब से तुरई, लौकी, कद्दू, हरे मटर जो भी सब्जियाँ आपके पास हो ऐड कर ले। एंड then उन्हें मसालों के साथ ढककर पकाए और जब आपकी सब्जियाँ पूरी तरह से कुक हो जाए then उसमें अराउंड एक कप सोयाबीन जो हमने ऑलरेडी बॉईल किया है उसे कट कर सोयाबीन को भी सब्जियों के साथ भूनें एंड then सब्जी को ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकने दें। और जब आपकी सब्जियां पूरी तरह से पक जाए then सब्जी में अराउंड दो टेबलस्पून सार क्रीम ऐड कर ले। सार क्रीम नहीं है तो आप होममेड मक्खन, कोकोनट मिल्क या छः से आठ काजू का पेस्ट बनाकर भी सब्जी में ऐड कर सकते हो। अब सब्जी को स्लो टू मीडियम आंच पर चार से पाँच मिनट के लिए पकने दे और जब आपको सब्जी के मसालों में तेल अलग दिखाई देने लगे, सब्जी में अपने हिसाब से आप जितनी भी ग्रेवी चाहते हो उतना पानी ऐड कर सब्जी को ढककर दस मिनट के लिए पकाए। बस लीजिए, आपकी सब्जी बनकर तैयार है। सोयाबीन की सब्जी के साथ आज मैंने बैंगन की कढ़ी भी बनाई है, जिसकी रेसिपी अपने चैनल पर आपके साथ में पहली बार शेयर कर रही हूँ। आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत स्वादिष्ट बनती है। सो बैंगन की कढ़ी बनाने के लिए यहाँ मैंने दो टेबलस्पून गर्म ऑयल में हाफ टी स्पून अजवाइन और जीरा का तड़का लगा दिया। साथ ही तड़के में दो हरी मिर्च और आठ से दस करी लीव्स उसके साथ अराउंड एक बारीक लंबे आकार में कटे हुए प्याज ऐड कर उन्हें दो से तीन मिनट के लिए भून लिया।
देन तड़के में एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ लहसुन ऐड कर प्याज और लहसुन को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनें। प्याज भून जाने पर तड़के में अराउंड दो कप मीडियम साइज में कटा हुआ बैंगन ऐड कर बैंगन को भी एक से दो मिनट तक भून कर देन स्लो आंच पर दो से तीन मिनट के लिए ढककर पकने दे। अब बैंगन जब थोड़ा पक जाए उसमें हम अपने मसाले डालना शुरू करेंगे। सो मसालों में यहाँ मैंने चुटकी भर हींग के साथ अराउंड वन टीस्पून हल्दी, मिर्च पाउडर और गरम मसाला ऐड कर सारे मसालों को सब्जी के साथ एक से दो मिनट के लिए भून लिया। एंड देन सब्जी को ढककर पकने दे। सब्जी जब अच्छी तरह कुक हो जाए तो बैंगन की कढ़ी बनाने के लिए सब्जी में अराउंड दो टेबलस्पून बेसन ऐड कर बेसन को सब्जी के साथ दो से तीन मिनट तक भूने। एंड देन सब्जी में एक कप दही फेंट कर डाले। सब्जी में दही ऐड करते समय स्टोव को थोड़ा स्लो कर लेना। एंड देन एक कप दही के साथ अराउंड तीन कप पानी डाल सब्जी को हमें तेज आंच पर एक बॉईल होने तक पकाना है। और जैसे ही कढ़ी में उबाल आ जाए देन स्लो आंच पर 20 से 25 मिनट के लिए कढ़ी को ढककर पकाएं। कढ़ी को थोड़ी देर में चलाते रहना। 20 से 25 मिनट तक पकने के बाद आप देखोगे कि कढ़ी से तेल अलग होने लगा है, ग्रेवी भी थोड़ी गाढ़ी हो गई है, कढ़ी का कलर भी थोड़ा डार्क हो गया है। सो बस अब गैस स्टोव बंद कर कढ़ी में अराउंड दो छोटी चम्मच नमक ऐड कर ले, साथ ही हरा धनिया भी डाले। लीजिए आपकी कढ़ी बनकर तैयार है। इसे चावल के साथ खाना बहुत ही अच्छे लगेंगे। सब्जी में तड़का लगाते समय एक चूल्हे पर मैंने थोड़े चावल बना लिए थे और फिलहाल यहाँ लंच के लिए रोटियाँ बना रही हूँ। सो आज हमारे लंच में सोयाबीन की सब्जी और बैंगन की कढ़ी के साथ थोड़े चावल, रोटियाँ और सैलड बने हैं। वैसे कढ़ी मैंने थोड़ी स्पाइसी ही बनाई थी और फिलहाल मेरे दोनों ही बच्चे इतना स्पाइसी नहीं खा पाते, इसलिए उनके लिए मैंने कढ़ी के साथ सोयाबीन की सब्जी भी बना दी। सो बच्चों को लंच में मैंने सोयाबीन की सब्जी और रोटी के साथ थोड़े से दही में शुगर डालकर दिया था और मैंने सोचा था कि लंच के बाद बच्चों को खेलने के लिए थोड़ी देर बाहर भेज दूंगी ताकि मेरे किचन की क्लीनिंग जल्दी हो जाए। लेकिन जैसे ही बच्चे बाहर खेलने गए, अचानक ही बाहर काफ़ी हवा चलने लगी, साथ ही बिजली भी चमकने लगी थी। सो बच्चों को मैंने घर के अंदर बुला लिया और थोड़ी ही देर में काफ़ी बरसात भी होने लगी।
Man, this is not even a story. Man wants this story. No, it's story. This one. What is this story? Get
आप अपने मन से बोलो ना उसे। No right, how many people are there.
Once upon a time, there was an Ant-Man and a cat. Night.
फिलहाल दोपहर के दो बज रहे हैं और बस मैंने जस्ट अभी अपना सारा काम डन किया है। सो थोड़ी देर बच्चों के साथ रेस्ट करूंगी एंड देन जब बच्चे सो जाएंगे आज मुझे उनका क्लोजेट अरेंज करना है। वैसे तो आजकल जब से आयांश के स्कूल की छुट्टियां शुरू हुई है, मैं दोपहर में एक दो घंटों के लिए ही सही सो जाती हूँ, लेकिन कल ही मैंने वॉलमार्ट से ये Nine-Cube का ऑर्गेनाइज़र लाया है जिसे मैंने रात में ऑलरेडी असेंबल कर लिया था। बस इसमें अब मुझे बच्चों के कपड़े अरेंज करना है।
साथ ही बच्चों का क्लोजेट ऑर्गेनाइज करने के लिए ये 13 इंच का फैब्रिक बिन्स मैंने कॉस्को से लिया है और 9 क्यूब वाले फर्नीचर में कपड़े अरेंज करने के लिए मुझे 11 इंच वाले बास्केट्स लगने थे। सो ये 11 इंच के फैब्रिक बास्केट्स मैंने वॉलमार्ट से ले लिया। सो ये रहा आयांस और स्मैन का क्लोजेट। तो फिलहाल यहाँ लास्ट समर से लेकर विंटर तक के सारे ही कपड़े रखे हुए हैं। सो क्लोजेट ऑर्गेनाइज करने से पहले मुझे ये सारे कपड़े बाहर निकाल कर पूरा क्लोजेट खाली करना होगा और क्लोजेट खाली कर सबसे पहले मैं इसे वैक्यूम से क्लीन करूँगी एंड then जो कपड़े बच्चों को छोटे हो गए हैं या वो नहीं पहनते उन्हें मैं छांट कर एक बास्केट में अलग रखूँगी। सो जो भी कपड़े डोनेट करने लायक हो उन्हें मैं डोनेट कर दूँ। सो क्लोजेट को मैंने पूरा खाली कर दिया है। अब बस क्लोजेट में नीचे जो कारपेट आपको दिखाई दे रहा है यहाँ उसे मैं वैक्यूम की हेल्प से क्लीन कर रही हूँ। सो कपड़े अरेंज करने से पहले मैंने 9 क्यूब वाले फर्नीचर को क्लोजेट में रख दिया और फिलहाल यहाँ गर्मी का मौसम चल रहा है। सो विंटर वाले बच्चों के जितने भी कपड़े थे जो बच्चे आगे पहन सकते हैं उन्हें यहाँ मैं अलग रख रही हूँ। सो ऑफ सीजन वाले कपड़ों को मैं बड़े बास्केट में अरेंज कर क्लोजेट के ऊपर वाले हिस्से में रखने वाली हूँ। और ये जो बास्केट आप देख रहे हो इसमें मैंने डोनेट करने वाले कपड़े रखे हैं। सो बाद में मुझे इस बास्केट को स्टोर रूम में रखना होगा। तो ये कपड़े मैंने एडवांस में ही बच्चों के स्कूल के लिए लिए थे जो मुझे कमिंग विंटर में लगने वाले हैं। तो इन सारे नए कपड़ों को मैंने एक साथ एक बास्केट में रख दिया। और अयांश के लास्ट ईयर के जैकेट्स जो अभी तक बहुत ही अच्छे कंडीशन में हैं और I think so एक सीज़न और चल जाएंगे, उन्हें भी मैंने 13 इंच वाले बास्केट में ही रखा है। सो ये सारे कपड़े जो नेक्स्ट 2 मंथ में बच्चे यूज़ नहीं करने वाले हैं उन सभी कपड़ों को मैं क्लोजेट के ऊपर वाले हिस्से में रखने वाली हूँ। सो इसी तरह विंटर के जितने भी जैकेट, स्वेटर्स और पैंट्स हैं उन्हें मैंने बड़े साइज वाले बास्केट में रख दिया एंड then बच्चों के समर के कपड़े मैं छोटे वाले बास्केट्स में ऑर्गेनाइज करूँगी। सो अगर आपको मेरे इस तरह के होम मेकिंग, क्लीनिंग, ऑर्गेनाइजिंग और डेली रूटीन वाले व्लॉग देखना पसंद है और आगे भी आप इस तरह के व्लॉग मेरे चैनल पर देखना चाहते हो सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आगे आप किस तरह के व्लॉग मेरे चैनल पर देखना चाहोगे कमेंट कर मुझे ज़रूर बताना। और आजकल मैं अपने इंस्टाग्राम पर भी काफ़ी एक्टिव हूँ, सो अगर आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हो। मेरी इंस्टा आईडी आपको स्क्रीन पर दिखाई देगी। और अब यहाँ मैं बच्चों के समर के कपड़े अरेंज कर रही हूँ।
जिन्हें मैं छोटे बास्केट में रख के 9 क्यूब वाले फर्नीचर में रखने वाली हूँ। सो ये बच्चों के कैजुअल पैंट्स है जो बच्चे बाहर आने जाने में पहनेंगे। और अयांश और स्मैन दोनों ही बच्चे समर में मोस्टली एक्टिव वेयर पहनना पसंद करते हैं, माइट भी सॉफ्ट होने की वजह से। सो मेरे घर में शॉर्ट्स की क्वांटिटी ज़्यादा है तो क्लोजेट में यहाँ वहाँ बिखरे ना पड़े रहे और एक ही बास्केट में सारे शॉर्ट्स आ जाए, इसलिए मैंने इन्हें वीडियो में दिखाए गए तरीके से फोल्ड करके बास्केट में रखा है। और फिलहाल यहाँ मैं उनके शर्ट्स हैंग कर रही हूँ। सो यहाँ मैं दोनों बच्चों का पजामा फोल्ड कर रही हूँ और पजामा फोल्ड करते समय अपर और लोअर वेयर का पूरा एक सेट बनाकर उन्हें मैंने साथ में ही रखा है ताकि ज़रूरत के समय दोनों एक साथ मिल जाए। सो इस तरह सारे समर वेयर मैंने 11 इंच वाले बास्केट्स में अरेंज कर दिए। सो उन्हें मैं 9 क्यूब वाले फर्नीचर में ऑर्गेनाइज कर दूंगी, लेकिन उससे पहले यहाँ मैं सारे बास्केट्स में लेबल लगा रही हूँ। सो मुझे आसानी से पता चल जाएगा कि कौन से बास्केट्स में मैंने क्या रखा है। और एक्स्ट्रा स्पेस के लिए मैंने क्यूब ऑर्गेनाइजर के दोनों ओर कमांडो हुक्स लगा दिए। सो अगर आपको बच्चों की कोई भी छोटी बड़ी चीज़ें हैंग करना है आप इस क्यूब के साइड में हैंग कर सकते हो। साथ ही एक हुक मैंने क्लोजेट के अंदर साइड वाले डोर पर भी लगा दिया है। सो मैं यहाँ बच्चों की बेल्ट वगैरह हैंग कर लूँगी। और अब बस मैं यहाँ ये सारे छोटे वाले बास्केट्स को क्यूब में ऑर्गेनाइज कर रही हूँ। सो फाइनली 2 से 3 घंटे लगाकर अपने बच्चों का क्लोजेट मैंने ऑर्गेनाइज किया है। अब कम से कम पूरे समर मुझे इस क्लोजेट की डीप क्लीनिंग नहीं करनी होगी। सो इस क्लोजेट की अरेंजमेंट आपको कैसी लगी मुझे कमेंट कर ज़रूर बताना। और अगर आपको आज का ये व्लॉग थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अब जल्दी ही एक नए व्लॉग के साथ मिलूंगी, तब तक अपना ख्याल रखें।